दॉक्टर सरोज चैन, सुभाश चंद चैन, रेनू चैन, अंजली चैन, आर्थी, आधित्य, आरव, सानवे, कुवम चैन, 302, सेक्टर 13, सोनी पत हर्याना श्री मानत चंद मुश्रफ, श्रीमति कमला देवी मुश्रफ, राकेश, नीतू, रिशव, आयूशी मुश्रफ, बी-130, सेटी कॉलनी, जैपूर राजस्थान श्री पाशनाथ, री रोलिंग मिल्स लिमिटेड, दुर्गापुर एक, वर्दमान, विष्ट बंगाल, अमिता जैन, पतनी, अनिल कुमार जैन, संगीता जैन, पतनी, विपिन कुमार जैन श्री अशोत कुमार रतनलाल जैन, नूतन, गोतम, प्राजी, आधित्य, डॉक्टर सलोनी निरंजन, अरहन, आराध्य मेहता, उननचास बालचंद टेरस तारदेव रोट, मुंबई श्री सुखवीर प्रसाज जैन, श्री मति राजेश जैन, श्री अमित जैन, श्री दीपक जैन, श्री कुशान जैन, विनै खंड, गोमती नघर, लखनौ उत्तरप्रदेश इस कारिक्रम के नमन करता है कलावती जैन, आशिश जैन, श्रधा जैन, इशान जैन, मंधसौर, मध्य प्रदेश पंच परमेष्थी भगवान की जै, संत शिरो मने आचार विद्या सागर जी महराज की जै पिछली पाठशाला में चोथे अध्याई के अंतरगत, देवों के चार भेदों का वरनन, उनके दस पदों का वरनन, उनकी लेश्या, उनका प्रवीचार, वो पहले में हुआ उसके बाद पिछले वाले में भवनवाशियों के भेद, जैंतर और जोच्छी देवों के भेद, और जोच्छी देवों के द्वारा किस तरह सारा ये काल चक्र चलता है, इसका वरनन हुआ भवनत्रिक देवों का वरणन हो गया अब वैमानिक देवों का वरणन शुरू होता है वैमानिकाहा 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 जो विशेश मान सम्मान के योग्य होते हैं या जो विमानों में रहते हैं उपर स्वर्ग में उन्हें कहते हैं वैमानिक देव हम इस सूत्रकार्थ ये भी कर सकते हैं कि अब वैमानिक देवों का प्रकरण प्रारंब होता है इस तरह सूत्रकार्थ लगाना चीए बैमानिक देव कितने प्रकार के होते हैं? देखें कल्पोप पन्नाह कल्पातीतास्च कल्पोप पन्नाह कल्पातीतास्च बैमानिक देव दो प्रकार के होते हैं कल्पोप पन्न कल्पातीत शब्द से अर्थ निकाले कल्प उपपन जो कल्पनाओं में उपपन हुए हो और कल्पातीत जो कल्पनाओं से परे है पहले देव हैं कल्प उपपन जिन में इंदर सामानिक आदी कल्पनाएं है ये कहां तक होती हैं सोले में स्वर्ग तक तो कल्पूपपन माने सोले में स्वर्ग तक के देव और कल्पातीत माने जिन में ये कल्पनाएं नहीं होती अर्थात सभी अहमिंद्र होते हैं वे कौन हुए ग्रैवेयक अनुत्तर और अनुदिश बिमानी देव ग्रैवेक अनुदिश और अनुत्र में जो देव रहते हैं उन्में ये कल्पनाए नहीं होती इसलिए उन्हें हम कहते हैं कल्पातीत तो भहिमानिक देवों के दो भेद हैं कल्पूपपन कल्पातीत कल्पूपपन माने सोले में स्वर्ग तक के देव कलपातीत माने उपर ग्रेवेक अंदिश और अनुत्तर विमानों में रहने वाले देव उपर युपरी उपर युपरी अर्थात ये बैमानिक देव जो हैं उपर उपर हैं ऐसे ये कहा हैं सारे के सारे ये मेरु परवत की चूलिका के उपर हैं सारे बैमानिक देव और ये उपर उपर हैं तो फिर इन बैमानिक देवों का निवास इस्थान किन बैमानों में हैं उन बैमानों के नाम स्वर्गों के नाम आगे बताते हैं सौधर मैशान, सानत कुमार माहेंद्र, ब्रह्म ब्रह्मोतर, लांतव कापिष्ट, शुक्र महाशुक्र, शतार सहस्तरारेश्वानत, प्रानत यो रारनाचुत, योर नवशु ग्रैवे केशु, विजय वैजयन्त जयन्ता पराजितेशु, सरवार्थ सिद्धुच्र, बोलिए, सूधर मैशान, सानत कुमार माहेंद्र, ब्रह्म ब्रह्मोतर, लांतव कापिष्ट, शुक्र महाशुक्र, शतार सहस्तरारेश्वानत, प्रानत यो रारनाचुतियो, नवशु ग्रेवे केशु, विजय वैजयन्त जयन्ता, पराजितेशु, सरवार्थ सिद्धुच्र, इस का आर्थ हम बोर्ड से समझते हैं, इस सूत्र में उन सब विमानों का नाम है, जिन विमानों में वैमानिक देव रहते हैं, ये हैं कैसे, सोले स्वर्ग हैं, उपर नौ ग्रेवेक हैं, नौ अनुदिश हैं और पांच अनुत्तर हैं, इन विमानों में रहते हैं, सूत्र से अब सबका अर्थ निकालते हैं शतार और सहस्रारेशु यहां हमें संदी विच्छेत करना है संदी यहां तूट रही है देखो संदी विच्छेत करना है शतार सहस्रारेशु अर्थात क्यारे में और बारे में स्वर्ग में इसके आगे आनत प्रानत योहो इन दोनों में आनत और प्रानत यो हो इन दोनों स्वर्गों में और यहां संदी बिछेद किया तो आरण अच्चुत यो हो आरण और अच्चुत इस प्रकार यहां तक सोले स्वर्ग हो गए इसके बाद नवशु ग्रैवेय केशु दो जगे संदी तूटी है इसलिए नौ ग्रैवेयक और अनुदिशों में इसके बाद पांच अनुत्तर विजय, वैजयन्त, जयन्त, अपराजित और सरवार्थ सिध्धी इन में वैमानिक देवों का निवास है सूत्र बड़ा जरूर है पर बिलकुल सरल है तिक्कत जरा भी नहीं है एक बार फिर देखें सौधर्म और एईशान पहला दूसरा स्वर्ग सानत कुमार माहेंद्र तीसरा चौथा स्वर्ग ब्रह्म ब्रह्मोत्तर पांचवा छटा सर्ग लांतव कापिष्ट सात्वा आठवा शुक्र महाशुक्र नौवा दस्मा सतार सहस्रार ग्यार्वा और वार्वा संदी विच्छे तोड़ी यहां आनत और प्रानत तेर्वा चौद्वा आरण और अच्चुत पंद्रे में और सोले में स्वर्ग में यहां तक चर्चा हुई कल्पोप पन्न की अब कल्पातीत नवशु ग्रैवेय केशु नौ ग्रैवेकों में और अनुदिशों में अब आई पांच अनुत्तर विमान विजय, वैजयन्त, जयन्त, अपराजित और सरवार्थ सिध्धी यह आपके सामने तीन लोग का नक्सा है अधोलोग, मध्धलोग और पातालोग इसमें यह मध्धलोग की लाइन है इससे नीचे अधोलोग है और इससे उपर यह उर्जलोग है इस चित्रा पृत्वी यह जो है यह पृत्वी का यह उपरी भाग है ना खर भाग के उपर यह चित्रा पृत्वी चित्रा पृत्वी के उपर यह मध्धलोग तो चित्रा पृत्वी की जड़ से उपर तक सात राजू और चित्रा प्रत्वी की जड़ से नीचे तक साथ राजू कुल मिलाके यहां से और अंत की लाइन तक ये चोधे राजू लंबा है साथ राजू में अधो लोग है और साथ राजू में मद्ध लोग और उर्द लोग दोनों है अब इसमें जो बिमान हमने अभी पढ़े ये बिमान कहां कहां पे हैं देखें जरा ये सौधर्म और ये अईशान लिखाए देखो सौधर्म और अईशान ये कितने में हैं डेड़ राजू में डेड़ राजू लिखा हुआ है फिर सानत कुमार माहेंद्र ये डेड़ राजु में है यहां तक तीन राजु हो गया तीन से आगे आधे राजु में ब्रह्म ब्रह्मोतर लिखाए देखो ब्रह्म ब्रह्मोतर फिर लान्तव कापिष्ट, शुक्र महाशुक्र, शतार सहस्रार, आनत प्रानत, आरण और अच्चुत यह यहां से और यहां तक, छे राजु उर्द लोग तक, यह वैमानिक सोले में स्वर्ग तक के देवों का निवास है अब इस से उपर एक राजु और बचता है उस एक राजु में क्या है, यह जो नौ लाइन है आपको दिखाई दे रही है सोले में स्वर्ग से उपर यह नौ ग्रेवेयक है यह नौ लाइन दिखाई हैं, एक के नीचे एक, सबसे नीचे पहला ग्रेवेयक, पर दूसरा, पर तीसरा, फिर चौथा ऐसे इसके बाद यह जो आपको नौ शिखर दिख रही हैं यह, यह है नौ अनुदिश यह एक पटल में हैं, चार चार दिशाओं में, चार चार बिशाओं में और एक बीच में यह नौ हमने इस तरह दिखाए हैं, फर यह नौ इस तरह हैं, चार दिशाओं में, चार बिशाओं में और एक बीच में इसके उपर फिर ये आगए बिजय बैजयन्त जैन्त और अपराजित और सरवार्थ सिध्धी ये अनुत्तर विमान है पाँच अनुत्तर विमानों के बाद क्या है अनुत्तर विमानों के बाद 12 योजन जगे खाली छोड़ दो सरवार्थ सिध्धी से उपर फिर ये आठ योजन मोटी ये अस्टम पृत्वी है हम बोलते हैं ना अस्टम वसुधा पाने को कर में ये आठों द्रव्य लिए ये अस्टम पृत्वा अस्टम वसुधा कौन ये अस्टम वसुधा इसमें ये क्या है ये है सिद्द सिला ये सिद्द सिला है सिद्ध सिला के ऊपर क्या है फिर तीन वात वले हैं पहला घनोज़दी वले फिर घनवात वले और फिर तनवात वले सिद्ध भगवान कहां विराजबान होते हैं इस सिद्ध सिलाप है नई सिद्ध भगवान विराजबान होते हैं तनुवात वले के अंत में जहां लोक समाप्त होता है सारे सिद्ध भगवानों के सिर्फ वहां इसपर्ष करते हुए होते हैं इस तरह ये उपर उर्द लोग का चित्रण है वेह मानि टेवों के कुल कितने पटल हैं पटल कहते हैं बिमानों की पंग्तियां जैसे एक मकान में फ्लोर होते हैं इसी तरह कुल कितने फ्लोर बिमानों के हैं सोले में स्वर्ग तक बामन पटल हैं नौ ग्रेवेक के नौ पटल हैं बामन और नौ 61, नौ अनुदिश का एक पटल है और पांच अनुत्तर का एक पटल है इस तरहें उर्जलोक में कुल 63 पटल है सबसे जादा पटल सौधर मोरैशान स्वर्ग में हैं जिनकी संख्या 31 है कुल पटल कितने 63 पटल उपर वैमानिक देवों के हैं उपर स्वर्गों में कुल विमान हैं 84, 97,023 प्रतेग विमान में एक एक अकर्टिम जिनाले हैं तो उर्द लोक के जिनाले भी 84, 97,023 गिने जाते हैं इस तरहें देखा जाए तो कुल बिमान 84,97,023 और उनमें प्रत्यक जनाले के 108 प्रत्माओं का गुणा कर लो कुल मिलाके इतनी प्रत्माएं उन सारे बिमानों में हैं सूथ में सरवार सिद्धी बिमान वो अलग से क्यों दिखाया है इसका कारण है कि सरवार सिद्धी में पैदा होने वाले सभी देव अगले जनम में मनुष्य बनकर मोक्ष पराप्त करते हैं इनका सिर्फ एक भव और शेष रह गया है मनुष्य परियाए का सब सरवार सिद्धी से मनुष्य परे आइधारन करेंगे मुनी बनेंगे और मुख्ष पधारेंगे ये विशेस्ता होने के कारण उसको सबसे अलग दिखाया या और अनिकेव भी है जो एक भवावतारी होते हैं एक भवावतारी का मतलब होता है जिनका आप सिर्फ एक मनुष्य भवलेना शेश हैं और मुख्ष चले जाएंगे आपका प्रशन है क्या और भी कोई देव ऐसे होते हैं क्या हाँ होते तो हैं जैसे सभी सौधर्म इंद्र उनकी सची नाम की इंद्रानी उनके सभी लोकपाल सारे दक्षणेंद्र सभी सर्वार सिद्धी के देव और सारे लोकांतिक देव ये देव इतने महान होते हैं कि अगले भव में मनुष्य बनेंगे नियम से मुक्ष जाते हैं प्रशन अब खड़ा होता है ये उपर उपर जो बैमानिक देव रहते हैं इनमें किन किन बातों की अधिकता पाई जाते हैं अगला सूत्र देखिए इस्थिति प्रभाव सुखद्युति लेश्या विशुद्धिंद्रिया वदिविशय तोधिकाह दुआरा बोलिए नीचे से उपर के विमानों में ये बातें अधिक अधिक हैं सूत्र देखें सूत्र बहुत सरल है इस्थिति प्रभाव सुख द्युति लेश्या विशुद्धि और इंद्रिय विशय और अधिक ज्यान की अधिकता ये नीचे से उपर ज्यादा ज्यादा है अर्थात पहला विशय आया इस्थिति नीचे से उपर के पटलों में उपर के स्वर्गों में बिमानों में आयू ज्यादा ज्यादा है अर्थात सबसे कम वाले आयू वाले कहां मिलेंगे पहले दूसरे स्वर्ग के पहले पटल में सबसे कम उससे फिर जादा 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 वाले मिलेंगे तो इस्थिती माने नीचे से उपर उपर आयू जादा जादा है प्रभाव, शापा नुग्रह शक्ती, अच्छा अर्थात अच्छे बुरे करने की सामर्थ, पावर, समर्थता ये नीचे से उपर जादा जादा है सुख, नीचे से उपर सुख जादा जादा है जुती, शरीर की आभरणों आदिकी कांती नीचे से उपर जादा जादा है लेश्या की विशुद्धी अर्थात लेश्या नीचे पीत है उपर विशुद्ध होते होते उपर जाके परम शुक्ले लेश्या हो जाती है नीचे से उपर लेश्या की विशुद्धी जादा जादा है इंद्रिय विश्यों की अधिकता पांचों इंद्रियों का विश्य नीचे से उपर ज़्यादा ज़्यादा है और अबदिग्ञान की शीमाएं भी नीचे से उपर ज़्यादा ज़्यादा है विशेश्वरनन अगर आपको देखना हो तो सरवार सिद्धी राजवारतिक आदिगरंथ में देख लें यहां हम संख्षेप से ही पढ़ा पाएंगे नहीं अनिता ये विशे बहुत हो जालेगा अगला सूत्र ये बता रहा है कि नीचे से उपर के सरगों में क्या क्या चीजें कम हैं गति शरीर परिग्रह विमान तो ही ना बोलिये चार बातें बताईएं गति शरीर परिग्रह और अभिमान इनकी अपेक्षा से नीचे से उपर के बिमानों में ये चार बातें कम-कम है वहां कहा था पहले सूत्र में अधिकाहा अब करें हीनाहा ये चार बातें उपर-उपर कम पाई जाएंगे कौन-कौन पहली बात तो गती गती माने आवागमन आना जाना भाग दोड़ नीचे से उपर के बिमानों में गती कम होती है शरीर शरीर नीचे से उपर के बिमानों में छोटा-छोटा-छोटा होता है परिग्रह भी नीचे से उपर के बिमानों में कम होता है और अभिमान माने एहंकार मान कशाई की तीब्रता नीचे से उपर के विमानों में कम-कम पाई जाती है इसका कारण जरा और देखते हैं जैसे नीचे से उपर के विमानों में गती कम क्यों है कशाई की तीब्रता होती है वो ही आदमी भाग दोड जादा करते है कशाई की मंदतावाले भागदोड कम करते हैं प्राप्त धन में संतोष रखते हैं देवों में नीचे से उपर लेश्या की बिशुद्धी है नीचे पीत उपर पद्म शुक्ल और परम शुक्ल इसलिए उपर उपर आवागमन कम है और तोर सोले में स्वर्ग से उपर के जो देव हैं ग्रेवेक अनुदिश और अनुत्तर विमान वाले वे तो भगवान के कल्यानकों में भी नहीं आते इतने शान्त परणामी होते हैं कल्यानकों का अबदिग्यान से ग्यान हुआ खड़े हुए और साथ कदम आगे बड़े वहीं से नमोस्तु भगवान को अबदिग्यान से देख के कर लेते हैं आना जाना उनको नहीं सुहाता नीचे से उपर गती माने आवागमन कम है शरीर देखिए सौधर मर एईशान स्वर्ग में शरीर कितना बड़ा साथ हाथ छोटा होते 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 उपर अनुत्तर सरवार सिद्धी में मात्र एक हाथ बस नीचे साथ हाथ है और उपर शरीर की अबगाना कम होते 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 एक हाथ रह गई है इसलिए शरीर की अपेक्षा भी नीचे से उपर ही ना है परिग्रह कशाई की तीबृता होती है तब परिग्रह एकत्र किया जाता है यहां कशाई की उपर उपर मंदता है क्यों? क्यों कि लेश्या की भी शुद्धी है इसलिए परिग्रह भी उपर उपर कम है और चाहें चौथा गुनुस्तान हो अभिमान मान का शाय है अब प्रत्या ख्यान प्रत्या ख्यान संजलन तीनो लेकिन फिर भी जो अहिंकार नाम की चीज़ जो अभिमान नाम की चीज़ है वो कम कम है अर्थात शान्त परिणामी है आना जाना शरीर की अभगाहना परिग्रे और अभिमान कम कम होता है आगे बताते हैं कि इन बैमानिक दिवों में लेश्या कौन सी होती है पीत पद्म शुक्ल लेश्या द्वीत्री शेशेशु बोलिए अर्थात सौधर्म और एशान स्वर्ग में पीत लेश्या है पहले दूसरे में तीसरे चौथे स्वर्ग दूसरे युगल में नीचे पीत ऊपर पद्म है पांच, छे, साथ और आठमे स्वर्ग में पद्म लेश्या है नौ, दस, ग्यारे बारे में पद्म और शुक्ल है और उसके बाद सभी कलपोपन्नों में और कलपातितों में शुक्ल लेश्या है उपर इतना अंतर जरूर है ग्रेवेकों में शुक्ल लेश्या है और अनुदिश और अनुत्रों में परम शुक्ल लेश्या है दुवारा देख लें सूत्रकार्थ क्या है पीत लेश्या दो युगलों में पद्म लेश्या तीन युगलों में और शुक्ल लेश्या शेश युगलों में शेश बिमानों में है भावर्थ करेंगे तो ये बनेगा पहले दूसरे स्वर्ग में पीत तीसरे और चौते में नीचे पीत उपर पद्म पांक छे साथ आठ में पद्म लेश्या है नौ दस ग्यारे बारे में पद्म और शुक्ल दोनों है तेरे, चौदे, पंद्रे, सोले में स्वर्ग में शुक्ल लेश्या है नौ ग्रेवेकों में शुक्ल लेश्या है और अनुदिश और अनुत्तर विमानों में परम शुक्ल लेश्या है वैमानिक देवों की चर्चा में वे कहां रहते हैं उनके विमान उपर उपर है, नीचे से उपर किन बातों की अधिकता है, किन बातों की कमी है और उनकी लेश्या है, इसका परचे आज इस पाठशाला में हुआ, अब सेश बहिवानिक देवों की और चर्चा अगली पाठशाला में करेंगे, तब तक के लिए जय जिनेन! श्री मानक चंद मुश्रफ, श्रीमति कमला देवी मुश्रफ, राकेश, नीतु, रिशव, आयूशी मुश्रफ, बी एक्सो तेस, सेठी कॉल्नी, जैपुर राजस्थान! श्री पाशनाथ री रोलिंग मिल्स लिमिटेड, दुर्गापुर एक, वर्दमान विश्ट बंगाल, अमिता जैन, पतनी, अनिल कुमार जैन, संगीता जैन, पतनी, विपिन कुमार जैन, श्री अशोत कुमार रतनलाल जैन, नूतन, गौतम, प्राजी, आधित्य, डॉक्टर सलोनी निरंजन, अरहन, आराध्य मेहता, उनन्चास बालचंद टेरस तारदेव रोट, मुंबई श्री सुखवीर प्रसाज जैन, श्रीमती राजेश जैन, श्री अमित जैन, श्री दीपक जैन, श्री कुशान जैन, विनै खंड, गौमती नगर, लखनों, उत्तर प्रदेश इस कारिक्रम के नमन करता हैं कलावती जैन, आशिश जैन, शद्धा जैन, इशान जैन, मंदसौर, मध्य प्रदेश